रूस का आर्थिक युद्ध, यानी रूस के खिलाफ अमेरिका आर्थिक युद्ध छेड़ रहा है, इस तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं। कई अमेरिकी कंपनियों ने रूस में व्यापार रोक दिया है, ये सब जानते हैं। वहां पर जो सोशल साइट है उस पर बैन लगा दिए गए हैं। अमेरिका पर रूस का आर्थिक युद्ध छेड़ने का आरोप, इस पर आपने जवाब दिया है, लेकिन इसी से आगे बढ़ते हुए मैं आपसे चाहूंगी, ये आरोप बेहद गंभीर हो जाते हैं जेड तरार, और इसी से जुड़ा हुआ वो अगला सवाल भी है। ज़ेलेंस्की की ओर से आप लोगों से लड़ाकू विमानों की डिमांड की जा रही है और कह रहे हैं तत्काल अमेरिका इस पर फैसला करे। फैसला क्या लिया जाएगा?
जी, कोशिश तो ये है कि जो हम ज़ेलेंस्की को दे सकते हैं वो जल्द से जल्द हम दे रहे हैं। जहाँ तक ये हमारे फाइटर जेट्स हैं, मिग ट्वेंटी नाइन्स हैं, ये इस वक्त हम बिल्कुल उसको बहुत करीब से देख रहे हैं। और मैं इस बात पर भी जोर डालना चाहूँगा कि इस वक्त जो हम देख रहे हैं ukraine के एयर स्पेस पर, वो कम ही हम देख रहे हैं, दोनों दोनों साइडों से, रूस और ukraine के साइड से कम ही हम जहाज़ देख रहे हैं जो लड़ाकी जहाज़ हैं, जो फाइटर जेट्स हैं।
जी
और एक इसका एक मकसद यानी कि एक वजह ये है क्योंकि हमने ukraine को बहुत advanced surface to air missiles भी हम दे चुके हैं, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद है इस वक्त ukraine में। लेकिन मैं एक बार फिर इस बात पर जोर डालना चाहूँगा कि जो हम सुन रहे हैं ज़ेलेंस्की से और उनके टीम से, और हम मुसलसल राब्ते में हैं उनके साथ, वो हम देने के लिए तैयार हैं। जो हम कर सकते हैं जल्द से जल्द हम करना चाहेंगे। हम इसलिए इसको इतने एडवर्टाइज नहीं करते, इतने ऊंची आवाज़ में नहीं बताते इसको, क्योंकि इसका एक फिर ज़ाहिरी बात है हम रूस को नहीं बताना चाहते कि उनकी क्या क्या एडवांटेजेस होंगे।
ठीक है, यानी कि अमेरिका ukraine को जो मदद कर रहा है, आप लोग नहीं चाहते हैं कि रूस को विस्तार से उसके बारे में जानकारी हो, इस वजह से बहुत सारी चीजों को आपकी ओर से सार्वजनिक नहीं किया जाता है। कई खास मेहमान भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनका परिचय करा देती हूँ, उनके भी सवाल आपके लिए हैं। यहाँ पर हमारे साथ लेफ्टिनेंट जनरल शंकर प्रसाद जी जुड़ चुके हैं, कर्नल रोहित देव इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, मेजर जनरल संजय मेश्रिन जी स्टूडियो में जुड़े हुए हैं, मेजर जनरल विशंबर दयाल जी भी स्टूडियो में जुड़े हुए हैं और राजेश पवार इस वक्त हमारे संवाददाता सीधे कीव से जुड़ चुके हैं और श्वेता सिंह भी मेरी संवाददाता इस वक्त मेरे साथ मेरी सहयोगी जुड़ चुकी हैं, उनके पास भी हम चलेंगे। लेकिन जल्दी से शंकर दयाल जी, आप सब आ, आप यहाँ पर विशंबर दयाल जी सवाल पूछना चाहते थे जेड तरार से, क्या है आपके सवाल उनके लिए?
जेड तरार, एक प्रश्न बार बार उठता है कि ukraine में कुछ बायोलॉजिकल लैब्स हैं जिनका डायरेक्टली अमेरिका से रिलेशनशिप है और इसकी कई बार इसका जिक्र आया। आप लोगों का क्या कहना है, क्या इसमें कुछ तथ्य है कि अगर बायोलॉजिकल लैब्स हैं और उसमें अमेरिका और ukraine की बायोलॉजिकल वॉरफेयर पर कोई कॉपरेशन थी, जिसका बार बार Russia से भी आ रहा है, अब चाइना से भी आ रहा है और अब आपके यहाँ से भी ऐसी आवाजें उठ रही हैं, तो इस पर क्या कहना चाहेगी अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन?
बिल्कुल बिल्कुल
मैं पहली बात तो ये कि ये अंतर्राष्ट्रीय कानून का मेरे ख्याल में बहुत स्पष्ट तौर पर हम कह सकते हैं कि बायोलॉजिकल हथियार जो हैं वो बिल्कुल उन पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी है और हम मेरे ख्याल में एक इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए कि अमेरिका ने कभी भी एक कोई भी बायोलॉजिकल हथियार या कोई भी जो जो अंतर्राष्ट्रीय कानून का के ख़िलाफ़ कोई प्रोग्राम हो हमने ना कभी किया है ना कोई इरादे हैं। तो ये मैं पहली दफ़ा सुन रहा हूँ कि कोई बायोलॉजिकल लैब है ukraine में। मुझे तो आ, आ, सुनते हुए यही लग रहा है कि ये एक और मिस इन्फॉर्मेशन कैंपेन है पुतिन से।